आज में आपको लेटेस्ट एक्जाम MP पटवारी नोटिफिकेशन 2023 के बारे मैं ताने जा रहे हूँ यहाँ पर इसकी पूरी इंफोर्मेशन आपको दी गई है यहाँ पर इस एक्जाम की पूरी इंफोर्मेशन दी गई है नीचे वेकेंस रिटेल जिसमें ओर्गनेशन नेम है मद्यपरदेश पॉर्फेशन एक्जामिनेशन बोर्ड MP पोस्ट है पटवारी वेकेंसी रहेगी यहाँ पर टोटल 3555 एप्लिकेशन की स्टार्टिंग डेट है 5 जनवरी 2023 और लास डेट है यहाँ पर ओफिकल विजिट आप कर रहेगा साथ ही में इस वेकेंसी की नोटिफिकेशन के बारे में और भी इंफर्मेशन आप ले सकते है नीचे यहाँ पर इनपोर्टेंट डेट भी आपको दी गई है जिसमें जैसे की मैंने बता है स्टार्टिंग डेट, लास डेट और करेक्शन डेट आपकी रहेगी यदि आप करेक्शन कराना चाहते हैं वो में तो 21 जनवरी 2023 इसकी डेट रहेगी एक्जाम डेट आपकी रहेगी 15 मार्च 2023 तक आपके एक्जाम हो सकते हैं यहाँ पर वेकेंस डेटेल सापको दी गई है जिसमें पोस्ट टाइप और किस पोस्ट में कितनी वेकेंसी है यहाँ पर शो की गई है नीचे आपको एजुकेशन कौलिफिकेशन भी दिया गया है गरिशन के कोडिंग आप फॉंप लाइग कर सकते हैं साथ ही में आपको कम्पूटर नॉलेज भी होनी चाहिए जिसमें हिंदी टाइपिंग भी आपकी होनी चाहिए यहाँ पर किसी भी कम्पूटर में CP, CT में या फिर CP, CT में तीन साल का डिप्लोमा भी आपके पास होना चाहिए यहाँ पर एज लिमिट आपके रहेगी मिनिमम अठारा से मेक्जिमम चालिस एर्स यानि की अठारा से चालिस साल तक के केंडिडिस में फोपलाई कर सकते हैं यहाँ पर एप्लिकेशन फीस आपको केटेगरिस गाईज दी गई है जिसमें जर्नल और अदर स्टेट के यहाँ पर 500 फीस रहेगी साथ ही में SC, ST, OBC के लिए 250 सेलेक्शन परसेज आपका रहेगा रिटन एक्जाम प्रोफेशनल इंटर्व्यू डोकुमेंट वेरिफिकेशन इसके इकूटिंग आपको सेलेक्शन प्रोसेस किया जाएगा आपके एक्जाम प्रपेशन के लिए हमारे पोटल पर मौक टेस्ट कोशन पेपर and MCQS साथ ही में एक्जाम से लिए बस नप्रपेट पेटन आपको यहाँ पर दिया गया है अब लेबल हर पर किलिक करके आप इन्फोरमेशन ले सकते हैं और इसे एक्जाम से आप हर एक्जाम के प्रपरेशन इजिली कर सकते हैं इस पर क्लिक करके आप फिर प्ले सकते हैं आपने मारे विजट को सस्क्राइब नहीं क्या हो तो प्लेज सस्क्राइब कर लिजएगा जो नहीं जूड़े हैं लेटेस जूड़े हैं वो भी सस्क्राइब कर लिजएगा इससे आपको लेटिस अग्जाम सर वीडियो स्की न्यू नोटिफिकाशन जानकारी मिलते चले जाएगी मुझे सुनने के लिए ठैंक्स गाइस डिस्क्रेप्शन बॉक्स में सभी लिंक से दिये गए है